Welcome back everyone, welcome to civil services study. Test number 525 है यूपीएससी सिविल सर्विसेज प्रीलिम्स के लिए। फोकस करेंगे हिस्ट्री के प्रश्नों पर। हिस्ट्री में भी कौन सी हिस्ट्री? मॉडर्न हिस्ट्री। और टॉपिक क्या है हमारा? भारत पर अंग्रेजों की विजय, 1857 का विद्रोह। चलिए स्टार्ट करते हैं। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है। देखिए, पढ़ना उतना ही इम्पोर्टेंट है जितना कि उसके बाद एमसीक्यू की प्रैक्टिस करना, क्योंकि प्रीलिम्स तो उससे निकलेगा ना। बार बार प्रैक्टिस करोगे, फिर उसकी एक्सप्लेनेशन को पढ़ोगे, प्रैक्टिस करोगे, एक्सप्लेनेशन पढ़ोगे, तो चीज़ों में सुधार आएगा ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, 1857, 1857 के विद्रोह फैलने के क्रम में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा क्रम सही है? बताइए। कहाँ कहाँ फैला था, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, जहाँ से हुई होगी वही पहले होगा। तो दिल्ली था पहले या मेरठ था? देखिए मेरठ था तो दिल्ली वाले को एलिमिनेट कर दीजिए। इसकी शुरुआत हुई थी सबसे पहले मेरठ। मेरठ के बाद कहाँ स्थानांतरित हुआ ये? मेरठ के बाद गया ये दिल्ली में, दिल्ली के बाद गया कानपुर, कानपुर के बाद इलाहाबाद, इलाहाबाद के बाद गया ये झांसी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगर एग्जैक्ट क्रम देखें इसका, जो कुछ ऑप्शन यहाँ पर नहीं है, तो सबसे पहले मेरठ है, मेरठ के बाद दिल्ली है, दिल्ली के बाद लखनऊ, फिर कानपुर गया, फिर इलाहाबाद, इलाहाबाद के बाद गया झांसी। तो डी है इसका आंसर। तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह फैलने का जो सही क्रम है वो इस प्रकार है। मेरठ सबसे पहले, उसके बाद दिल्ली स्थानांतरित हुआ, फिर लखनऊ, फिर कानपुर, इलाहाबाद, झांसी, ग्वालियर, बरेली, बनारस, फैजाबाद, आरा और पटना। यह है इसका क्रम। तो इसमें कोई सा भी प्रश्न उठा के, मतलब शब्द उठा के पूछ सकते हैं एग्जामिनर। मान लीजिए पहला दिल्ली मेरठ दे दिया, उसके बाद दिल्ली छोड़ के कानपुर दे दिया, तो फिर कानपुर आएगा, झांसी दे दिया, पटना रख दिया, तो फिर क्या क्रम रहेगा? दिल्ली, कानपुर, झांसी और पटना। क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाइए। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख नेतृत्वकर्ता के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? बहादुर शाह जफर एवं बख्त खान ने दिल्ली में किया था, अजीमुल्ला खान ने फतेहपुर में, लियाकत अली इलाहाबाद, मौलवी अहमदुल्ला ने लखनऊ। देखिए लखनऊ में तो बेगम हजरत महल ने किया था। तो पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा करेक्ट है, लेकिन ये गलत है। यहाँ मौलवी अहमदुल्ला क्या आएगा? फैजाबाद आएगा।
ये इंपॉर्टेंट है, पूछ लेते हैं। तो डी गलत है, तो डी सुमेलित नहीं है। बहादुर शाह जफर एवं बख्त खान ने दिल्ली में नेतृत्व किया, अजीमुल्ला खान ने फतेहपुर में, लियाकत अली ने इलाहाबाद में और मौलवी अहमदुल्ला ने किया था फैजाबाद में, लखनऊ में नहीं। लखनऊ में बेगम हजरत महल ने किया था। अग्र फॉरवर्ड नीति का संबंध किस गवर्नर जनरल से है? इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न। अग्र फॉरवर्ड नीति का संबंध किस से है? लॉर्ड लिटन से। ऑप्शन नंबर सी है इसका आंसर। तो देखिए 1876 में लिटन वायसराय बनकर आया। उसने अफगानिस्तान के प्रति कुशल आक्रमणता की नीति के स्थान पर अग्रगामी नीति का अनुसरण किया। वैज्ञानिक सीमा की खोज के क्रम में सरकार ने कबायली प्रदेशों में हस्तक्षेप किया। इस समस्त सीमा पर अब एक जैसी नीति का अनुसरण होने लगा। तो किससे संबंधित है अग्र फॉरवर्ड की नीति? Lord Lytton. Question number four पर आ जाइए। अंग्रेजों की चतुराई पूर्ण निष्क्रियता या कुशल अकर्मण्यता की नीति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और बताना कि इनमें से कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट है, यह नीति आंग्ल अफगान संबंध के संदर्भ में लॉर्ड एलनबरो के काल से प्रारंभ होकर लॉर्ड नॉर्थ ब्रुक के काल तक चलती रही। इस नीति का अनुसरण स्पष्ट रूप से जॉन लॉरेंस के काल से प्रारंभ हुआ था। अंग्रेजों की चतुराई पूर्ण निष्क्रियता या कुशल अकर्मण्यता की नीति बिल्कुल करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट। ये सी है इसका आंसर। तो देखिए दोनों के दोनों सही हैं। चतुराई पूर्ण निष्क्रियता नीति का प्रयोग आंग्ल अफगान के संदर्भ में किया जाता है। इस नीति को प्रायः जॉन लॉरेंस के नाम से विशिष्ट रूप से संबंधित किया जाता है, क्योंकि उसके वायसराय काल में इस नीति का अनुसरण करने का स्पष्ट अवसर मिला और इस नीति की रूपरेखा स्पष्ट रूप से निश्चित की गई। क्वेश्चन नंबर फाइव है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को लखनऊ और कानपुर में दबाने वाला कौन था? देखिए इन नीतियों का, इन जो थे ये जो विद्रोह था 1857 का, अलग-अलग क्षेत्रों में जो है इनका नेतृत्व करता हुआ। अब नेतृत्व कौन कर रहे हैं? भारतीय कर रहे हैं। इनको दबाएगा कौन? अंग्रेज। तो ये भी पूछ लेते हैं कि किसने कहाँ पर दमन करता, कौन था, कौन सा अंग्रेज गवर्नर जनरल होगा। तो लखनऊ कानपुर की बात कर रहा है। देखिए कैंपबेल ने तो दिल्ली में दबाया था, हाँ सॉरी कैंपबेल ने लखनऊ कानपुर में दबाया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। निकलसन ने कहाँ पर दबाया था 1857 के विद्रोह को? दिल्ली में। और ह्यू रोज ने झांसी में दबाया था।
तो देखिए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के प्रमुख मुख्य केंद्र तथा दमनकर्ता इस प्रकार हैं। जैसे दिल्ली में विद्रोह का दमन किया निकलसन ने, लखनऊ और कानपुर में कैंपबेल ने किया, झांसी ग्वालियर में हीरोज ने किया, इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत पूछते हैं, इनको तो याद रखिए ही रखिए। इलाहाबाद और बनारस में एक कर्नल नील ने किया, ये थंबनेल पर प्रश्न पूछा है मैंने। जगदीशपुर में किसने किया? विलियम टेलर और आयर ने। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, या तो इनको लिख लीजिए या फिर स्नैपशॉट ले लीजिए, पूछे जाएंगे ही अगर अठारह सौ सत्तावन से प्रश्न बनता है तो। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के संदर्भ में कौन सा क्रम सही होगा? देखिए एक प्रश्न तो ये बनता है, ये विद्रोह शुरू हुआ सबसे पहले मेरठ से, उसके बाद दिल्ली गया, फिर लखनऊ, कानपुर, इलाहाबाद, इलाहाबाद के बाद कहाँ? झांसी, और आगे बढ़ते सबसे अंत में पटना तरफ। तो एक प्रश्न तो वो बन गया किस तरह से फैला, ये स्पीड हुआ। एक प्रश्न ये है कि अगर ये फैला तो दमन भी तो हुआ होगा ना इस विद्रोह का, तो दमन किसका हुआ सबसे पहले? तो जहाँ से शुरू हुआ वही इसका उत्तर है, दमन करता है, लेकिन बीच का कुछ चेंज है। तो मेरठ में शुरू हुआ था ये, और मेरठ में इसका दमन किया गया सबसे पहले, उसके बाद इसका दिल्ली में दमन किया गया, लेकिन तीसरे स्थान पर वहाँ लखनऊ था, लखनऊ शुरू हुआ था, लखनऊ के बाद कानपुर शुरू हुआ, लेकिन दमन पहले हो जाएगा कानपुर का, उसके बाद लखनऊ का दमन होगा, फिर झांसी का दमन होगा, ए हो जाएगा इसका आंसर। तो देखिए अंग्रेजों द्वारा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का दमन का इस प्रकार क्रम है। मेरठ में शुरू हुआ दमन भी सबसे पहले, उसके बाद दिल्ली, दिल्ली सेम है, लेकिन वहाँ लखनऊ में पहले फैल गया था कानपुर से, लेकिन दमन कानपुर में पहले हो गया, उसके बाद लखनऊ में, फिर झांसी है। इस तरह से याद रखिए, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर सेवन पर आ जाइए। 1857 के विद्रोह के संदर्भ में कौन सा सही है? पहला स्टेटमेंट है 1857 के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड कैनिंग भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल और ब्रिटिश शासन के अधीन नियुक्त यह पहला वायसराय था। ये दोनों के दोनों सही हैं, दोनों के दोनों गलत है, बताइए। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कैनिंग था, करेक्ट है। और लॉर्ड कैनिंग भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल और ब्रिटिश सम्राट के अधीन नियुक्त भारत का पहला वायसराय था। ये दोनों के दोनों करेक्ट हो गए, सी एस का आंसर। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग था और भारत में कंपनी द्वारा नियुक्त अंतिम गवर्नर जनरल था ये, और ब्रिटिश शासन के अधीन भारत का पहला वायसराय भी यही था। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। निम्नलिखित में से किसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी है? T R Holmes, Winston Churchill, Maulana Abul Kalam Azad या जेम्स आउट्रम एवं डब्ल्यू टेलर। 1857 के विद्रोह को षड्यंत्र की संज्ञा किसने दी है भाई? जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने। इंपॉर्टेंट है ये प्रश्न।
तो देखिए, जेम्स आउट्रम एवं टेलर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का परिणाम बताया। आउट्रम के अनुसार यह मुस्लिम षड्यंत्र था जिसने हिंदू शिकायतों का लाभ उठाया गया, जिसमें हिंदू शिकायतों का लाभ उठाया गया। लॉरेंस वे सीले ने भी कुछ कहा इसके बारे में। लॉरेंस वे सीले ने इसे सैनिक विद्रोह की संज्ञा दी है और टी आर होम्स के अनुसार यह बर्बरता और सभ्यता के मध्य युद्ध था। तो इन तीनों को याद रखिएगा। जेम्स आउट्रम ने क्या कहा है? हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र कहा है इसको, और लॉरेंस वेसीले ने इसको सैनिक विद्रोह कहा है, और टी आर होम्स ने बर्बरता और सभ्यता के मध्य की लड़ाई कहा है इसको। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। The sepoy mutiny and the rebellion of 1857। फिर से नाम बोल रहा हूँ, the sepoy mutiny and the rebellion of 1857 का रचनाकार कौन है? B D Savarkar, R C Majumdar, doctor Rajendra Prasad या एस एन सेन। बताइए। The sepoy mutiny and the rebellion of 1857 most important है ये। आर सी मजूमदार कौन है? आर सी मजूमदार। तो देखिए, the sepoy mutiny and the rebellion of 1857 के रचनाकार आर सी मजूमदार हैं। बहुत बार पूछा गया है प्रश्न। आर सी मजूमदार ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के विषय में लिखा है कि तथा कथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना प्रथम ना राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। क्या कहा है? तथा कथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना तो प्रथम ना राष्ट्रीय और ना ही स्वतंत्रता संग्राम था। 1857 को कहा है उन्होंने। क्वेश्चन नंबर दस पर आ जाइए। अठारह सौ अट्ठावन की साम्राज्ञी विक्टोरिया की घोषणा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला स्टेटमेंट है, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद में हुए दरबार में लॉर्ड कैनिंग ने विक्टोरिया घोषणा पत्र पढ़ा था। कैनिंग ने पढ़ा था, कर्जन ने पढ़ा था। इस घोषणा पत्र के अनुसार कंपनी के शासन को समाप्त करके भारत को सीधे क्राउन के अधीन कर दिया गया। इसके तहत रियासतों को हड़पने की नीति समाप्त कर दी गई। बिल्कुल कैनिंग नहीं पढ़ा था, करेक्ट है पहला वाला स्टेटमेंट। और कंपनी का शासन को समाप्त करके क्राउन का शासन स्टार्ट हो जाता है। इसके तहत रियासतों को हड़पने की नीति भी समाप्त कर दी गई। सारे के सारे करेक्ट हैं। डी है इसका आंसर, उपरोक्त सभी। तो देखिए, एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद में हुए दरबार में कैनिंग ने विक्टोरिया घोषणा पत्र पढ़ा, जिसके अनुसार कंपनी के शासन को समाप्त करके भारत को सीधे क्राउन के अधीन कर दिया गया। इसमें प्रमुख रूप से निम्न बातों का उल्लेख है। कौन कौन है वो बातें? ब्रिटिश साम्राज्य के विस्तार पर रोक लगा दो, धार्मिक मामलों में हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे आप लोगों के, एक समान कानूनी सुरक्षा उपलब्ध करवाएंगे, भारतीय रजवाड़ों के प्रति विजय व विलय की नीति का परित्याग कर दिया गया, किंतु अन्य आश्वासन ब्रिटिश शासन द्वारा पूरे नहीं किए गए।
तो दस प्रश्न थे इंपॉर्टेंट, अच्छे से इसका रिवीजन कम से कम एक बार कर ही लीजिएगा। हिस्ट्री बचा है थोड़ा, बाकी पॉलिटी समाप्ति की ओर है, इकोनॉमिक्स समाप्ति की ओर है, काफ़ी कवर हो गया उसमें, और जियोग्राफी समाप्ति की ओर है, इन्वायरमेंट इकोलॉजी भी समाप्ति की ओर है। अंत के बचे हुए दिनों में जो बीच का करंट अफेयर्स है उनका रैपिड फायर चलाएंगे ताकि अच्छे से रिवीजन हो जाए। तो आप प्रैक्टिस करते रहना हर दिन।